हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते। मैं नरेश आहूजा एक बार फिर आपके साथ कर रही हूँ बात। फ्रेंड्स, जब हम सड़क पर जाते हैं, गाड़ी चलाते हैं या नहीं चलाते हैं, जब भी जाते हैं तो क्या लिखा होता है बड़ा बड़ा सावधानी हटी, दुर्घटना घटी। ये बहुत बड़ा मैसेज है हमारी लाइफ के लिए भी। अगर आप सचमुच आज घर जाके सोचना जब भी टाइम मिले कि ज़िंदगी में ऐसे कितने मोड़ आए हैं कि जब जब भी हम सावधान नहीं रहे, यानी होशपूर्वक नहीं रहे, अलर्ट नहीं रहे, तो हमने कितनी सारी प्रॉब्लम्स को फेस किया है, हम कितना पछताए हैं उन बातों के लिए कि अगर हम ध्यान देते तो ऐसा ना होता। तो जैसे भी आ, कोई भी आ, गाड़ी चलाते हैं तो उनको मालूम होता है कि हमें कैसे सावधानी से चलना है, कैसे अपनी गाड़ी को बचाना है और कैसे दूसरी की गाड़ी को भी बचाना है, है ना। तो ये सब क्या है, ये एक बात को समझना है कि जो भी गाड़ी चला, जीवन की गाड़ी को चलाना है तो हमें बहुत सारी बातों को समझना होगा। मैकेनिकल वे में तो हम बहुत सारी चीज़ों को आ, क्योंकि रूल फॉलो कर रहे हैं तो ऑटोमेटिकली मोड में वो चल रही हैं सारी चीज़ें। जैसे आप दिन रात आग से खेल रहे हैं, जितनी भी लेडीज़ हैं जब वो खाना बनाती हैं गैस से, उनको आग है, उनको कोई डर नहीं लगता। क्यों? क्योंकि उन्होंने सिस्टम को फॉलो कर लिया है, उनको एक्सपीरियंस भी हो गया है कि इससे मैंने कैसे बचना है और मैंने कैसे इस आग का प्रयोग करना है। अब घर में बिजली है, बिजली बड़ी खतरनाक हो सकती है, लेकिन आप सारे काम बिजली के द्वारा कर रहे हैं, हर मशीन उससे चल रही है, तो कैसे? क्योंकि उसका भी एक रूल है, वो आप फॉलो कर रहे हैं, अकॉर्डिंग टू रूल चल रहे हैं, देयर इज़ नो प्रॉब्लम. और जब अगेंस्ट रूल चलेंगे, कोई भी मैकेनिज्म है, कोई भी मशीन है, अगर आप उसको मिस यूज़ करते हैं, मिस यूज़ मीन कैसे, अगर आप उसका राइट यूज़ नहीं करते, दैट मीन्स आप सिस्टम को फॉलो नहीं करते, तो एक्सीडेंट्स होते ही होते हैं, उसमें तो कोई वो है ही नहीं। अब आप गाड़ी को ढंग से नहीं चलाओगे, जब गियर कब डालना है आपको, है ना, कब आपने ब्रेक देनी है, कब क्या करना है, ये सिस्टम आपको बड़ा नेचुरल सा पता है, आप चलते जा रहे हैं ना। कई बार तो इतनी हैबिट हो जाती है ना कि वो बंदा गाने गाता हुआ भी मस्त होके चला जा रहा है, हैबिचुअल हो जाते हैं उसके, है ना। तो तब वो क्या होता है, हम खतरों से डरते नहीं, हम खतरों के खिलाड़ी बन जाते हैं, फिर हम अनाड़ी नहीं रहते क्योंकि हमें रूल फॉलो कर रहे हैं। तो ठीक इसी तरह से अगर हम फिजिकल लेवल पे सारी बातों को समझ रहे हैं और सब खतरों के खिलाड़ी बने हुए हैं, तो फिर क्यों ना हम मन को भी अपना संभालें। इसके द्वारा हम क्यों हार रहे हैं, यहाँ हम अनाड़ी क्यों हैं? अरे इसके सिस्टम को भी समझो। जब इसके सिस्टम को समझोगे ना सावधान रहोगे, अलर्ट रहोगे, कैसे हर समय ये देखोगे कि कौन से ऐसे विचार चल रहे हैं जिनके कारण मेरे परेशानियाँ हो रही हैं। क्योंकि जैसा ही आपका विचार होगा, मन का क्या रूल है कि जैसा आपका विचार होगा वैसे आपकी फीलिंग्स क्रिएट होंगी। और या दूसरे तरीके से भी देखेंगे कि जैसे आप फील कर रहे होंगे वैसे ही विचार आने शुरू हो जाएंगे, क्योंकि तन और मन का एक कनेक्शन है। चाहे यहाँ से, अ, मन से, मन के द्वारा कोई बात आती है, तन के द्वारा आती है, दोनों मिलके ही एक सिचुएशन को क्रिएट कर देते हैं। तो जब आप मन को ध्यानपूर्वक देखेंगे, होशपूर्वक कहते हैं ना, होशपूर्वक चलो, सावधानी से चलो। जब आप मन को भी ये, ये वाला एक मैसेज दे दो आप कि सावधान, आगे खतरा है, यानी जब भी कोई ऐसा विचार चल रहा है, आपको लगता है कि अब आपने एक्सपीरियंस किया, उसको बहुत बार करा है कि मैंने जब जब ऐसे सोचा मेरी ऐसी फीलिंग क्रिएट्स हुई, उसका मैंने नुकसान उठाया, चाहे जिस रूप में भी, चाहे मुझे गुस्सा आया, चाहे मैंने किसी का बुरा किया, जब जैसे भी मेरे थॉट्स थे वैसे मेरी फीलिंग्स क्रिएट हुई, वैसे ही मैंने रिजल्ट्स फेस किए। तो जब आप इस रूल को समझ आएंगे तो आगे से सावधानी से इस मन का प्रयोग करेंगे, ताकि आप दोबारा से एक्सीडेंट्स ना करें, दोबारा से गलतियां ना करें। इतनी सी समझ की बात है। तो जब सारे रूल फॉलो कर रहे हो, एंजॉय कर रहे हो लाइफ को, तो मन को भी जब आप फॉलो करोगे, उसके रूल को भी फॉलो करोगे, उस पर पूरी नज़र रखोगे, सावधान रहोगे, तो खतरा नहीं है। फिर आप मन के भी खिलाड़ी बनेंगे। अनाड़ी बन के नहीं जीना आपको, तो मन को भी संभालिए, बड़ा मज़ा आएगा। फिर जब आप, आपको संभालना आ जाएगा ना इसको, तो फिर पता है क्या आप सोचेंगे, आप सोचेंगे कि मैंने देर क्यों कर दी, मैं पहले ही ऐसे कर लेता, खाम खा मैंने इतने एक्सीडेंट किए, खाम खा इतनी गलतियां की, मैं क्या करता रहा। तो अपनी नादानी पे आपको गुस्सा भी आएगा, हंसी भी आएगी, लेकिन, अ, इट्स नेवर टू लेट। जब भी संभले, जब जागे तभी सवेरा है। तो आप इस मन के साथ जागिए, ठीक है, होशपूर्वक हो जाइए और देखिए कि ये जिस तरह से इसको जब चल रहे हैं, अगर एक्सीडेंट जहाँ होता है तो सावधान रहिए, और जहाँ आपको इससे खुशी मिलती है, आप आगे बढ़ रहे हैं, तो उस मोड में गाड़ी को चलाइए, तो जीवन की गाड़ी को भगाइए, तो ये बहुत अच्छा रहेगा। थैंक यू फ्रेंड्स, उम्मीद करती हूँ आप मन से परेशान नहीं होंगे, बल्कि मन को जब संभल कर चलाएंगे तो हैरान होएंगे कि क्या जादू की छड़ी आपके पास है। तो friends, bye bye, thank you very much.